हेलो एब्रीबन वेलकम टो माई चैनल फ्रेंड्स आज हम डिजाइन वाले सूट की कटिंग करना सीखेंगे तो जैसे ये डिजाइन वाला सूट है इसको हमें इस तरह से खोल लेना है इस तरह से मैंने कपड़े को खोल लिया है अब यहां पे हमारा जॉइंट है तो यह अलग है हमारा पीस अगला और पिछला अलग है तो इससे हमें सिलाई को यहां से खोल लेना है यह हमारा फ्रंट पीस है इस तरह से यह हमारा पूरा एम्बरोडरी वाला है और यहां पे नेक का डिजाइन बना है अब इस टाइम हमें देख लेना है ये नेक हमारा ब्राबर है अगर टेटा मेटा है तो ये हमारा क्या उपर से पैच लगा हुआ है सिलाई की हुई है तो इससे हमें खोल के कर सकते हैं तो अगर हमारा यहां से टेटा होता है तो उसे हम खोल के दुबारा फिक्स कर सकते हैं इ क्षप्डे को यहमारा डब जो फ्रंट का पीस है यहमारा सेत हो गया है अब यहमारा बैग का पीस है, इसे भी हमे06 जितना हमारा यह चोडे मे tourists ब्राबर कर लेंगे इसे फुड्ड डबल मे आप जैसे यह स्रूंट का मैं इसुठा लूंगी तो पहले हमें back का piece इस तरह से रखना है ये back बला piece रखती है ये इस तरह से fold करके तो ये extra है यहां से हमारी sleeve निकलाएगी अब इसके उपर हमें ये कपड़ा जो fold किया है set कर देंगे इसके क्या neck पे यहां पे button है जैसे तो इन्हें हमें खोल लेना है पहले क्योंकि lose है हमारे ये readymate है तो इसे बाद में हम लगाएंगे fix करके अब देखी ये दोनों कपड़े मैंने एकदम ये folded side है हमारी दोनों की दोनों की एकदम बराबर करके हमें इस तरह से set कर दिया है मैंने दोनों पीस कपड़े के हमारे तो ये मैं इकठा काट रही हो लग लग भी हम काट सकते हैं अब सबसे पहले हम measurement देखेंगे जिस कूर्टी का हमें बनाना है तो लंबाई हमारी यहां पे है 42 inches shoulder है 15 inches chest है हमारी 42 camera हमारी 38 है hip हमारा 44 है gear हमारा 46 है जो हमारा bottom गा होता है front neck 7.5 inch है और back neck हमारा 5 inch है arm hole हमारा 45 है तो यह measurement चाहिए कूर्टी के लिए अब सबसे पहले हमें लंबाई लेने है तो लंबाई हम जैसे इसका जो नीचे का पाट है यह तो हमारा पहले से ही fold है तो इसमें extra नहीं रखना back बाले में हमें extra रखना है तो यहां पर ध्यान दिजी जैसे यह हमारा fold ही है और यह हमारा back side है तो यहां पर मैंने 1 inch यहां पर रख लिया है extra folding के लिए एक जड़ेट रख सकते हैं तो यहां पर मैंने रख लिया है तो यह हमारा front का यह बड़ा हो रहा है तो यहां से हमें इस तरह से यहां पर निशाने डा लेना है यह हमारा दोनों एक बराबर हो जाएंगे इसलिए पट का लेना है आप यहां से लेके यहां तक हमारी लंबाई है 42 inches तो हमेरे को चैने यह जैसे 42 इंच जिसका है 144 का है लेकिन हम जब कपड़ा लेते हैं उसी ताइम हम देख लेंगे कितना लंबाई आएगी तो 41 तक रेडि होगा तो जितनी भी लंबाई है हम अथनी ले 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 लेंगे और बैक बाले पले में 1,5 इंच एक्सर चुड़ेंगे तो ये कपड़ा हमारा ready हो गया इसके बाद हमें यहां से shoulder लेना है तो shoulder हमारा 15 inch है 15 का में आदा रखना है तो 7.5 inch पे निशान लगाएंगे यहां से arm hole हम 8 inch रखेंगे यह में 8 inch पे सीधा निशान लगाना हमें अब यहां पे हमारा सीधी line लगा लेनी है जे हमारी chest लएना जागी तो जैसे chest हमारी है 42 inches 42 inches का हमें चोथा पार्ट निकालना है 42 को 4 से डिवाइड कर देंगे तो हमारा 10.5 तक आएगा तो यहां पे हमें 10.5 पे निशान लगा लेना है यह भी हमें सीधी line लगा लेनी है अब कमर का निशान लगेगा तो कमर हमारी जैसे है 38 inch तो 38 inch को हमें डिवाइड करना है 4 से 4 से डिवाइड करिया तो हमारा 9.5 इंच के करीब आजाएगा तो यहां पे 9.5 इंच पे निशान लगाएंगे और 2 इंच एक्स्रा रखेंगे इसके बाद हमारा हिप का निशान लगेगा तो यहां से हमें रखना है measurement tape को यहां तक तो यहां पे मैं 21 इंच पे ऐसे निशान लगाया और यह भी हम line लगा लेंगे बाकी अपने अनुसार आप जितना मर्जी इसे उपवर जा नीचे कर सकते है यह hip line है तो जैसे hip line है हमारी 44 inches hip है हमारी तो उसको 4 से डिवाइड करेंगे तो हमारा 11 इंच आगे यहां पे 11 पे निशान लगेगा उसके बाद हमें 2 इंच एक्स्रा ले लेना है अब रखेंगे घेर गेर जैसे हमारी hip है उससे हम आदा इंच जादा लेते हैं जा अपने टेस्ट के नुसार भी हम ले सकते हैं जितना हमें जादा लेना है तो यहां से मैं 12 इंच पे निशान लगाऊंगी यह 12 इंच पे निशान लगा हमारा अब इन निशानों को हमें मिला लेना है जैसे यह हमारा चेस्ट का है और यह कमर का तो इन दुनों को ऐसे मिला लेंगे और यह हमारा मार्चन का है और यह हमारा कमर का है यह भी हम इस तरह से यह हमारा कमर है यह hip है और यह हमारा extra है यहां से लेके यहां तक जो निशान लगाया है हमारा hip का यह हमारा flare Truck दुनों को ऐसे जोईन गते हैं इसके बाद यह हमारा extra आजाएगा तो यह भी हमें यहां से लाइन लगा देनी है यह हमारी fitting line है और यह हमारा margin का है 2 इंच ध्यान लखे है यहां पे यह कपड़े हमारे हिलने नी चाहिए एकदम बराबर रहने चाहिए नहीं तो हमारा एक बड़ा एक छोटा हो जाएगा अब हम यहां से arm hole का shape देंगे तो यहां से हमें जैसे यह मैंने 1.5 इंच रखा है यहां से line लगा लेंगे हम 1.5 इंच की इसके बाद मैं यहां यह बन एंड हाफ इंच हमारी back की लगेगी और एक इंच हम फ्रंट में देंगे अब जैसे पहले में neck बना लेती हूँ तो यहां से neck बनाएंगे तो जैसे normal neck हमारा होता है 2 एंड हाफ इंच ओड़े में तो यहां पर निशान लगाऊंगी और हमारा जैसे front है साड़े 7 इंच है तो यहां पर निशान लगाया यह निशान लगाया इससे हमें बराबबर इस तरह से line लगा लेने है तो यहां पर हमारा neck आएगा यो हम बात में cut करेंगे यहां पर हमें 1,5-1 oz down में जाना है तो इसलीए मैंने पहले नेक बनाई है तो यह line हमारी इस तरह से आ जायी कि अब जैसे 1,5 centre में चला गया अब हमारा यह 7 चला गया है इसके बाद हर उसका Center लेना है इस line का टो यह हम Center लें लेंगे इस अब यह सेंटर लिया है यहां से हमें यह फ्रंट जो हमारा बैक का है यह निशान मेंने लगाया है इसको निशान को लगाते हुए हमें यहां चेस्ट में मिला देना है यह जो हमारा निशान लगया है गुलाई में यह हमारा बैक पीस का लगा है तो फ्रंट का मैंने यह एक नहीं काते हुए इसके साथ मिलाते हुए यहां मिला देंगे रूद हमारा अंदरस्य के मुआ अगर नहीं काते हुए तोमें कपड़ा भी नियुक नियुक थ्यान रखना है फ्रंट में हमें ये कट लगाना है ये हमारे कूर्टी की जैसे मार्किंग होगे पूरा ड्राफ्ट हमारा बन गया है तो यहाँ पर मैं फिर आपको बोल रही हूँ ये दोन्नों पीस है इन्हें हमें एकदम पराबर रखना है अब हम कटिंग करेंगे जैसे ये हमारा नेक के पास इस तरह से है ऐसे काटूंगे में ये हमारा पहले ये बैक का कटेगा यहाँ तक ये हमारी मार्जन लाइन ये कटेगी ये लाइन है हमारी ये काटेगी ये हमारी स्टिचिन लाइन है यह हमारी cutting होगी अब जैसे यह arm hole की shape है हमारी front की तो इसे हमें cut करना है तो यह front उपर का piece है हमारा दोनों यह उठाने है तो यहां से इस तरह से हमें cut कर लेना है यह neck है हमारा इसे हम सीलते time काटेंगे तो जैसे यह back का हम निशान लगा लेंगे यहां से इस तरह से निशान लगा लेंगे तो इसे काटना है तो हम काट सकते हैं जैसे बैक का मैं 5 इंच रखोंगी यह 5 इंच रखा और यहां से हमें इस तरह से गुलाई देंगी है यह हमें इसी तरह कट कर लेना है अब जैसे ये हमारा कमर का निशान है तो यहां से हमें इस तरह से ऐसे करके कट लगा लेना है यह हमें सिलाई करते टाइम इजी रहता है दोनों हमारे बराबर आएंगे तो हमें पता रहता है बराबर हमारी सिलाई हो रही है यहां से भी हमें कट कर लेना है अब जैसे ये निशान हमारे एक साइड है तो इससे हमें दूसरी साइड भी लगा लेना है ये कुर्टी को मैंने ऐसे रखा और हम इसे इस तरह से फोल्ड कर देंगे फोल्ड किया और यहां से हमें ऐसे हाथ से प्रेस कर लेना है इस तरह से नीचे तक कर लेंगे प्रेस करने के बाद अब देखिए हमारा ये ये तो हमारा डार्क है तो आ गया इस तरह से तो इसे हमें डार्क कर लेना है तो सिलते टाइम हमें निशाने लगाने पड़ेंगे ये कपड़ा हमारा साइड में बचा है तो इसकी हमारी स्लीप बनेगी इससे हमें डबल फोल्ड कर लेना है ये डबल फोल्ड हो गया अब इससे हमें इस तरह से चार फोल्ड में कर लेना है ये चार फोल्ड में कपड़ा हो गया हमारा तो ये हमारी जैसे लंबे में हमारा है जैसे यहां पे आ गया हमारा साड़े तेरा इंच है तो यहां से हमें ब्राबर कर लेना है इस तरह से यह कट कर लेना है ब्राबर हो जाएगा हमारा अब जैसे यह हमारी लंबाई हो गई तो साड़े बारत के करीब है हमारी लंबाई तो यहां पे हमें जैसे हमारी सलवार को डिजाइन वाली है तो डिजाइन डाल उसके हमारी जादे बन जाएगी तो यह हमारी थोड़ी 3-4 थी बनेगी तो अब हम यहां से कितना लेंगे जैसे यह 10.5 इंच आया है हमारा इस तरह से कपड़े को ऐसे कर लेंगे यह कपड़ा है मारा साइल से बचा है इतना ही बचा है इसका तो यहां पर में रख लूँगी क्योंकि इतना हमारा कट में जाएगा ऐसे रख लेंगे जैसे इस तरह से रखा तो आदा इंच हम इसके उपर रखेंगे कपड़ा और बाक 12 इंच-2 1.5 इंच हमारा एक्ष्ट्रा होगा है अब जैसे ये हमारी लंबाई होगी 12 इंच अब यहाँ से हमारी मोहरी आएगी तो मोहरी जैसे यहाँ पर मैं 7 इंच ले रही हूं तो akसो 21 इंच एक्षद लेना है तो divin इंच अब जैसे यहां से हमारा कट आएगा तो यहां से मैं 3 इंच पër निशान लगा रही हूं। और एक निशान हमारा यहां पे लगेगा , 1-2 इंच पे अब जैसे यह दुनों निशन को हमें मिला देना है इक दूसरे के साथ ऐसे मिला दिया अब जैसे ये हमारा अधाई इंच मैंने ऐसे छोड़ा है यहां से हमें थोड़ा उपर से ले जाते हुए यहां से सीधा ले लेना है इस तरह से इसके बाद हमारा जैसे यहां पर हम दो इंच छोड़ लेंगे जो हमारा margin के लिए छोड़ा है उसके बाद हमें दोनों का center लेना है इस तरह से और यह हमारा जैसे अंदर की side sleeves का down होता है इस तरह से यहां तक मिला देंगे यह हमारी front sleeve में इस तरह से थोड़ा अंदर से cut आता है तो यह back का हुजा है हमारा इसके बाद हमें यह दोनों point मिला देने है तो थोड़ा सा ही हमारा joint आएगा बाकी हमारा बीच में जो extra कपड़ा उसी में जाएगा यह हमारी सिलाई की line लगी अब 2 इंच हमारा यह margin का हो जाएगा अब हमें cutting करनी है तो यहां से हम करेंगे यह back का आएगा हमारा पहले यह करेंगे इस तरह से और यह हमारी जैसे bottom है इसकी मोहरी है इस तरह से यह कटा गया अब जैसे यह हमारी पट्टी है जो मैंने extra लगाई है यह हमारे इसी दोनों piece में आएगी तो यहां पे हमें join करके उसके बाद सिलना है दो यठाने हमें पूरा नी काटना है तो केवर गलती से मारे तेन भी कट जाते हैं यहां पे ध्यान रखना है तो यह हमें इस तरह से दो बाट का काट लेना है तो इस तरह से हमारा अगर कपड़ा कम हो तो यहां पे हमें मियानी जैसे लगा के उसे बड़ा कर लेना है नहीं लगाएंगे तो हमारी जैसे छोटे कपड़े में स्लीप से एक दम बराबर नहीं बैठेगी हमारी जो आर्म हो ले उसके साथ अब यहां पर हमें कट लगा लेना है तो फ्रेंड्स इस तरह से हमें अपने डिजाइन जो कुर्ती होती है नेक्स्ट वीडियो में